जय हिंद सभी को, कैसे हैं आप सभी। तो मैंने अभी कुछ ही दिन पहले एक वीडियो बनाया था जो हमारे CDS हैं, chief defence of staff Anil Chauhan sir, उन्होंने जो है मीडिया के माध्यम से Agnipath Yojana को लेकर अपनी बातें रखी थी कि Agnipath Yojana देश के लिए सही है और इस Agnipath Yojana से हमारी देश की सेना के जो कमांडिंग ऑफिसर्स हैं वो खुश हैं और अग्निवीर हैं वो भी खुश हैं। तो उस वीडियो पर कुछ कमेंट आए थे, वो कमेंट भी मैं आपको दिखाऊंगा। मैं मानता हूँ CDS सर जो हैं उन्होंने जो बयान दिया था उससे काफ़ी हद तक जो आर्मी की तैयारी करते हैं उनमें गुस्सा आया, मुझे भी कहीं ना कहीं बुरा लगा था, लेकिन आपको ऐसी बातें नहीं बोलनी चाहिए थी कमेंट में आकर, ठीक है, क्योंकि वो हमारी सेनाओं के जो हेड होते हैं ना, CDS यानी कि चीफ डिफेंस ऑफ स्टाफ, तीनों सेनाओं के जो अध्यक्ष हैं वो हैं, तो उनके लिए हमें कुछ ऐसा नहीं बोलना चाहिए था। लेकिन जब उनका बयान देखा तो कहीं ना कहीं वो बातें सच भी हैं, क्योंकि जो कमेंट उन साथियों ने किए हैं ना, वो कमेंट तभी निकलते हैं जब हर किसी को प्रत्यक्ष दिखाई दिया जाता है ना। कहते हैं ना कि प्रत्यक्ष को प्रमाण की कोई ज़रूरत नहीं होती। और एक बीजेपी के नेता हैं, उन्होंने भी कहा था कि जो CDS है अनिल चौहान सर, उनको अपना बयान कुछ इस प्रकार से नहीं देना चाहिए था जिस प्रकार से उन्होंने दिया, क्योंकि जिस प्रकार से उन्होंने अपना बयान दिया था उसमें ऐसा लग रहा है कि वो भाषा उनकी नहीं बल्कि देश की गवर्नमेंट की भाषा है, मतलब वो गवर्नमेंट के पक्ष में लेकर और ये बयान उन्होंने दिया, तो कुछ इस प्रकार से। तो बीजेपी के एक नेता हैं, उन्होंने कहा है कि जो CDS है अनिल चौहान सर, उनको इस प्रकार से नहीं बोलना चाहिए था जिस प्रकार से उन्होंने अपना बयान मीडिया के द्वारा जनता के सामने रखा है, तो उसमें ऐसा लगता है कि ये भाषा उनकी नहीं बल्कि इस गवर्नमेंट की है, ठीक है। और उसके बाद एक कर्नल सर हैं, उनकी पत्नी थी, वो भी मीडिया के सामने आई और उन्होंने कहा था कि एक जवान होता है ना, चाहे वो जवान है, सिपाही है या फिर वो कैप्टन है, मेजर है, अधिकारी है, वो जब तक जीता है वो अपने नाम के आगे जो अपनी रैंक है वो वो बड़े गर्व से लगाता है और कहता है कि मैं देश का जवान हूँ और मेरी रैंक ये है। और आप ये Agnipath Yojana लेकर आए और ये सारी चीज़ें आपने ख़त्म कर दी, ठीक है। तो वो कमेंट है आप स्क्रीन पर देख सकते हो किस प्रकार से इन्होंने कमेंट किए हैं। तो भाई देखो, ऐसा कमेंट आपको नहीं करना चाहिए था, क्योंकि वो एक जिम्मेदार जो अधिकारी होते हैं ना तीनों सेनाओं पर, वो हैं, क्योंकि तीनों सेनाओं के जो अध्यक्ष हैं वो एक CDS ही होते हैं। तो भाई ये सब कुछ था जो मैंने आपको आज की इस वीडियो में बताया और यही मैं आपको बताना चाहता था। लेकिन मैं फिर से एक बार रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, जो भी हमारी देश की गवर्नमेंट है और हमारे जो सीनियर अधिकारी हैं सेनाओं के, उनको एक बार ये जो Agnipath Yojana है इसको अच्छे से ध्यान में रखते हुए अब जो भी एक्शन लेना चाहिए वो लेना चाहिए, ठीक है। क्योंकि Agnipath Yojana वास्तव में यार सौ परसेंट सक्सेसफुल नहीं है देश के लिए, और इसमें जो भी बदलाव हैं वो देश की सेना को और सरकार को मिलकर इसमें करने चाहिए, जो भी मतलब महत्वपूर्ण बदलाव हैं। और मैं तो यही कहूँगा कि ये पूरा का पूरा सिस्टम हट जाए और जो मतलब चार साल के बाद वापस आना चाहें वो वापस आ जाएं, और जो चार साल के बाद परमानेंट सेना में रहना चाहते हैं और उनको सेना से नहीं निकाला जाना चाहिए। और जो देश का सम्मान है, जो सैनिकों को सम्मान दिया जाता था, वो पेमेंट, वो सैलरी, वो सारा कुछ बिल्कुल सेम टू सेम हो जाना चाहिए जो पहले था। और आप इस चीज़ को लेकर क्या सोचते हैं मुझे कमेंट में ज़रूर बताना, और मैं आपके कमेंट का इंतजार करूंगा भाई फिर से। तो मिलते हैं किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारतीय सेना।